नमस्कार, डेमोक्रेटिक चर्खा देख रहे हैं आप, मेरा नाम है विमलेंदो सिंग, वन एस्टेशन, वन प्रोडेक्ट, जो कि भारत सरकार और आई-ार सिटी के सन्युक्त पहल के दुआरा, वर्ष 2022-23 के बजट में इसको पेस किया गया है, जिसमें एक एस्टेशन के लि में पिपड़ा का खाजा का एस्टॉल लगा है, पिपड़ा की खाजा, जो आजादी से पहले से वहां पे खाजा बेचा जाता है, गौनिस साह नाम के एक लोग आये थे यहां पर और उन्होंने यहां पे खाजे की दुकान शुरू की, पहले तो यह खाजा घी में बनाया है, जो कि तीसरे पूस्तून की दुकान यह चला रही है, मैं उनसे बातचीत करता हूं कि यहां की खाजे की क्या महत्व है, और यहां के वन प्रोडेक्ट माने के बाद इस खाजे के दुकानदारों को क्या फाइदा पहुचा है, तो चलिए मैं उनसे कुछ बातचीत करता ह पहले से पहले सूधगी में बनता था अब रिफाइन डाला में बनता था इसा बदला क्यों बदला इस लिए कि महागाई हो गया ना अब लोग घी नहीं उपलब है पहले घी उपलब था जनसक्या कम था तो लोग घी का ख़जा बनता था अब जैसे जैसे सब्सक्राइब दिखलते गया वैसे वैसे समान प्रोडेक्ट का नाम सुने हैंगे केंद्र और राजसरका दोनों मिल करके चला रहा है एक जिला से कुछ बाद को उठा करके उसको पिस्वस्तर यह पहुचाने की कुल्सिक होती है तो शुकोल जिला में यही आपको इस स्कीम के बारे में जान करी है अगर सरकार की योजना आप लोगों पहुंचती है तो क्या फाइदा मिलेगा आप लोगों पहुंचाएगा तो और हम लोग मतलब हम दो तिन दोगान दरा कम पुजी वाले है अभी आप लोग यो खाजा Android दे तो क्या कुछ समस्य आप लोगों को सामना करना पड़ाता है कोई करना पड़ता है कोई रेट कम बैढnya की सब करता है कोई एक फिक्सेट नहीं है सरकार अगर फिक्स मिलेट बदा दे हैं तब तो कोई दिखते नहीं है इसी को क्या आप लोगों कोई हुआ नहीं है तो अगर सुब्धा मिल सकता है तो हम युच घर से सकते हैं क्या अभी सरकार के तरफ से कुछ आप लोगों को सहायता मिलती है कोई सहायता नहीं है वागाई हो यहां लोग खुझता है सस्ता में जब कि 140 में कता एक सरुब यह दीजिए एक सटेक पर मिठा है इसलिए हम लोग का धंधा इसलिए पर रहे हैं चलता है यहीं मार्केटिंग है सब दी नहीं चलता है सीजन के नुपुल है और बाकि जो है मंदा मंदी में हम लोग सब अस्थाप लोग भी बैठे हुए रहते हैं आप लोग के कितना जनरेशन से यह काम कर रहे हैं आपके बच्चे भी सी काम में आएंगे कि यहां विसेश्था था कि पहले बनता था नहीं पट्टी सुनते थे बूर पुरान अगर चोबनी देता था इस पार से उस पार हो जाता था खाजा अब बैदा नहीं रहा वह समन नहीं रहा नहीं बनाने वाला रहा अने उखाने वाला रहा आप चाहिए लोग को पुर- खाजा मुलाइन खास्ता अब चाहिए करगर कराक्तर ना कर रहा हूं बड़ी बरतन चेंज होगी आप नहीं रही उसके पुराने खाजा खाने कि इसलिए आप लोग का थुरा सा यह होता है कि लेने देने में थुरा सा है होता है और इसी बज़ा से अपना ट्रांजक्शन क चाहिए जो है तो आप देख रहे थे डिमोकरेटिक चरखा यदि आप मेरे इस वीडियो की यूट्यूब पे देख रहे थे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले यादी फेस्बुक पे देख रहे तो मेरे पेज को लाइक और फोलो कर ले मिलते हैं आगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद